नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, AMERICA ने यूक्रेन से अपने सभी नागरिकों को तुरंत निकलने का आदेश जारी कर दिया है और खुद राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा है कि वह अफगानिस्तान जैसा रेस्क्यू मिशन यूक्रेन में नहीं चलाने वाले हैं। उधर आपात स्थिति में यूक्रेन की रक्षा और दूसरे ऑप्शन के तौर पर रेस्क्यू मिशन के लिए AMERICA ने पोलैंड में सैनिकों की तैनाती को बढ़ाने का फैसला ले लिया है। वहीं लंबे समय से चल रहे विवाद के बीच रूसी सैनिकों ने यूक्रेन की सीमा को घेर कर सैन्य अभ्यास शुरू कर दिया है और रूसी सैनिकों की तरफ से यूक्रेन बॉर्डर घेरने की खबर से यूरोप और पश्चिमी देशों में हलचल तेज हो गई है। और इसी बीच खबर है कि आज जो बाइडेन रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से फोन पर बात करेंगे और अमेरिकी सरकार के प्रतिनिधियों ने ये चिंता जाहिर की है कि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन किसी भी समय यूक्रेन पर हमला करने का आदेश दे सकते हैं। और उन्होंने कहा है कि रूस ने तीन तरफ से यूक्रेन को घेर रखा है और वहां आर्मी, नेवी और एयरफोर्स को भी तैनात किया है। वहीं यूक्रेन सीमा को रूसी सैनिकों ने तीन ओर से घेर लिया है और ताजा सैटेलाइट इमेज से इसका खुलासा भी हुआ है और सीमा पर 550 से अधिक टेंट भी लगाए गए हैं। इसके अलावा रूस ने यूक्रेन सीमा से लगे ओजो सागर में नौसेना अभ्यास भी शुरू कर दिया है और यूक्रेन ने दावा किया है कि रूस ने इंटरनेशनल वाटर से जुड़े उसके सारे कनेक्शन भी काट दिए हैं। वहीं रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी खुफिया विभाग के अधिकारियों को इससे पहले लगा था कि व्लादिमीर पुतिन विंटर ओलंपिक के बाद हमला करेंगे ताकि उनके साथी चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग नाराज न हो, लेकिन अब खुफिया विभाग को लगता है कि रूस 20 फरवरी को विंटर ओलंपिक खत्म होने का इंतजार नहीं करेगा और चीन की राजधानी बीजिंग में 20 फरवरी तक विंटर ओलंपिक खत्म होगा। और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जेक सुलिवन ने बताया है कि हम रूस के बढ़ते कदमों को देख रहे हैं। यूक्रेन बॉर्डर पर रूस ने नई सेना तैनात की है और इसे देखकर अंदाजा भी लगाया जा सकता है कि रूस विंटर ओलंपिक के दौरान ही यूक्रेन पर हमला कर सकता है। वहीं एनबीसी न्यूज के साथ बातचीत करते हुए राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा है कि अमेरिकी नागरिकों को अब यूक्रेन छोड़ देना चाहिए। और जब उनसे पूछा गया कि AMERICA क्या अपने नागरिकों को निकालने के लिए अफगानिस्तान जैसा मिशन यूक्रेन में भी चलाएगा, तो इस पर जो बाइडेन ने कहा कि ऐसा नहीं है। और उन्होंने कहा कि जब AMERICA और रूस एक दूसरे पर गोलीबारी शुरू कर देंगे तो यह एक विश्व युद्ध जैसा हो जाएगा। हम इस समय एक बिल्कुल अलग दुनिया में हैं और ऐसी जगह हम पहले कभी नहीं रहे हैं और ऐसे में AMERICA संभवित युद्ध के पहले ही अपने नागरिकों को निकालने की पूरी कोशिश कर रहा है। और जो बाइडेन ने एक दिन पहले ही ये ऐलान कर दिया है कि AMERICA NATO की मदद के लिए 3000 अतिरिक्त सैनिकों को पोलैंड में तैनात करेगा। और अमेरिकी मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने शुक्रवार को कहा कि रूस यूक्रेन के पास अधिक सैनिकों की संख्या बढ़ा रहा है और उन्होंने डर जताया है कि इस महीने शीतकालीन ओलंपिक के अंत से पहले किसी भी समय रूस यूक्रेन पर आक्रमण कर सकता है। और अमेरिका के एक निजी कंपनी के सैटेलाइट तस्वीरों के आधार पर यह दावा किया गया है कि रूस ने यूक्रेन के पास कई इलाकों में अपनी सैन्य तैनाती को काफी ज्यादा बढ़ा दिया है। वहीं इस तनाव को देखते हुए अमेरिका ने अपने नागरिकों से यूक्रेन से तुरंत लौटने की अपील की है और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा है कि अभी हम स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं, हम अपने नागरिकों से अपील करते हैं कि वे यूक्रेन जल्द से जल्द छोड़ दें और अमेरिका आ जाएं। और अमेरिकी विदेशी विभाग के 24 से 48 घंटे के भीतर सभी नागरिकों को वापस आने की चेतावनी भी जारी की है। वहीं अमेरिका के बाद अब ब्रिटेन, नॉर्वे, जापान, लातविया और डेनमार्क ने भी अपने नागरिकों से यूक्रेन छोड़ने की अपील की है। उधर अमेरिका ने यूक्रेन की मदद के लिए सैनिकों को भेजने की संभावना को नकार दिया है और शुक्रवार को पेंटागन ने पोलैंड के लिए तीन हजार सैनिकों को रवाना किया है। वहीं अमेरिका अपने राजनयिकों को यूक्रेन से पहले ही निकाल चुका है। तो ऐसे में अब ये लग रहा है कि अमेरिका कहीं अफगानिस्तान वाली ही गलती तो नहीं दोहरा रहा या फिर अमेरिका अफगानिस्तान की तरह ही यूक्रेन को भी ना हार जाए। वहीं युद्ध के संभवित खतरे के बीच रूस ने भी अपनी तैयारी शुरू कर ली है और रूस ने बेलारूस की सेना के साथ युद्धाभ्यास भी शुरू करना स्टार्ट कर दिया है और हाल के सालों में ये सबसे बड़ा संयुक्त सैन्य अभ्यास है। इसमें टैंक, लड़ाकू विमान और S four hundred missile defence system के साथ हजारों सैनिक भाग ले रहे हैं। वहीं बेलारूस में यह अभ्यास 20 फरवरी तक चलेगा और रिपोर्ट्स के मुताबिक इसमें तीस हजार से अधिक रूसी सैनिक भाग लेंगे। वहीं संभावना ये ज्यादा है कि रूस अगर यूक्रेन पर हमला करेगा तो बेलारूस के रास्ते ही करेगा, क्योंकि बेलारूस से यूक्रेन की राजधानी कीव की दूरी ज्यादा दूर नहीं है। और रशिया ये बहुत अच्छी तरीके से समझता है कि अगर युद्ध ज्यादा दिन तक चला तो उसमें रशिया का ही नुकसान है, क्योंकि युद्ध कैसा भी हो उसमें पैसा तो खर्च होगा ही और युद्ध जितने ज्यादा दिनों तक चलेगा उतना ही ज्यादा पैसों का खर्च होगा। और रशिया की इकोनॉमी भी कोई बहुत मजबूत नहीं है और उधर अमेरिका कठोर से कठोर प्रतिबंध भी लगाएगा। तो ऐसे में रूस चाहेगा कि यूक्रेन पर जल्द से जल्द कब्जा करे। वहीं अब आप लोगों का क्या कहना है, क्या अमेरिका की तरह भारत को भी कोई ऐसी एडवाइजरी जारी करनी चाहिए अपने नागरिकों के प्रति या फिर नहीं? कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें हर रोज आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।